Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं Chatpati Masaledar Missi Roti। जी हाँ, ये खाने में बहुत टेस्टी होती है और काफ़ी हेल्दी होती है। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी अपने घर पर किस तरह से बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने गेहूं का आटा लिया है डेढ़ कप के करीब, जिसे मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। तो डेढ़ कप मैं गेहूं का आटा इसमें इस्तेमाल कर रही हूं और एक कप मैं इस्तेमाल कर रही हूं इसमें बेसन। बेसन को भी मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। तो आप इसकी रेशो दोनों की सेम भी रख सकते हैं या जैसा आपका दिल करे आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए बेसन भी ऐड हो गया। अब डालते हैं इसमें कुछ और चीज़ें जिसे और बढ़िया टेस्ट आने वाला है इसमें। तो फ्रेंड्स, मैंने कटा हुआ प्याज लिया है, कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ हरा धनिया। तो डाल देते हैं इसमें तीनों चीज़ें। ये लीजिए, तीनों चीज़ें गई इसमें। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इन सभी चीज़ों से। और अब बनाएंगे हम चटपटे मसालेदार। तो मसाले डाल लेते हैं। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे इसमें सबसे पहले नमक। तो आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा ही मैंने ऐड किया है। और अब डालते हैं इसमें कलर के लिए हल्दी पाउडर यानी कि टर्मरिक पाउडर आधा चम्मच। आधा चम्मच ही मैं लाल मिर्च का पाउडर ले रही हूँ यानी रेड चिली पाउडर, क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्च काफ़ी डाल दी है। और ये है कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा है। चटपटा बनाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया आधा चम्मच चाट मसाला। और ये है अनारदाना पाउडर, ये भी मैंने आधा चम्मच ही लिया है फ्रेंड्स। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। और आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा, साबुत जीरा। और आधा चम्मच ही डाल रही हूँ मैं इसमें अजवाइन यानी कि कैरम सीड्स। अब डालते हैं इसमें दो चुटकी हींग। हींग डालना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर भी आता है और हाजमे के लिए भी ये बढ़िया रहती है। अब डालते हैं इसमें कसूरी मेथी और एक बड़ा चम्मच मैं डाल दूंगी इसमें ऑयल। ये तो अब इन सभी चीज़ों को हमें करना है अच्छी तरह से मिक्स, ताकि सभी फ्लेवर आपस में मिक्स हो जाएं, क्योंकि हमें बनाना है इसका बढ़िया सा डो। पहले आपस में सभी चीज़ें मिक्स करके फिर ही हम बनाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है ना, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, बेल का बटन प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो चलिए अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम डो लगा लेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट डो लगाकर इसका तैयार करेंगे। तो मैं लगा लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ये आटा इकट्ठा हुआ है, अभी सेट नहीं हुआ, क्योंकि हमें इसे रेस्ट पर कम से कम 10 से 12 मिनट रखना पड़ेगा। तो थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं इसके ऊपर।
और बाद में मैं इसे मसल मसल कर अच्छी तरह से सेट करूँगी ताकि ये और बढ़िया स्मूथ हमारा डो बनकर तैयार हो जाए। तो रख देते हैं इसे 10 से 12 मिनट रेस्ट पर, उसके बाद मैं आपको फिर दिखाऊँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आटा को अच्छी तरह से और मसल लिया था 10 से 12 मिनट के बाद और बहुत ही बढ़िया हमारा आटा सेट हो चुका है। थोड़ा सा मैंने इसे इसमें सूखा आटा लगाकर फिर मसला था ताकि ये इजी से आ, मसला जाए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा बेसन की वजह से ना थोड़ा सा ये मॉइस्चर ज़्यादा हो जाता है, तो उसे हमें सूखा आटा डालकर अच्छी तरह से लगाकर तैयार कर लेना चाहिए। तो चलिए मैंने मीडियम साइज़ का पेड़ा बना लिया है और देखिए तवा भी साइड पर रख दिया है। अब फटाफट से रोटियां बेलते हैं और बनाते हैं बढ़िया सी मिस्सी रोटी। तो बहुत ही बढ़िया हमारी ये रोटी बनकर तैयार होगी। आप इसे इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये आपके ऊपर है, आप इसे थोड़ा बड़ा साइज़ देना चाहते हैं तो बड़ा पेड़ा बनाकर इसे बनाइएगा। तो मैं मीडियम ही बना रही हूँ, ज़्यादा बड़े नहीं बना रही हूँ। तो तवा हो गया गरम मीडियम फ्लेम पर, तो डालते हैं इसके ऊपर और फटाफट से दू, दूसरा भी पेड़ा बनाकर बेल लेते हैं। और साथ के साथ हमें ध्यान तवे की रोटी के ऊपर भी होना चाहिए। तो अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा, एक बार तवा गर्म हो जाए और फटाफट से ये हमारी रोटियां बनना स्टार्ट हो जाती हैं। तो 10 मिनट में हमें ये हमारी ये सारी मिस्सी रोटियां बनकर तैयार हो जाएंगी। तो फिर मैं आपको दिखाऊंगी भी। तो लीजिए दूसरी भी बेल ली मैंने। तो अब लगाएंगे इसके ऊपर ऑयल। आप घी लगा सकते हैं, जो भी आपका मन करे आप लगाइएगा। तो थोड़ा थोड़ा ऑयल लगाते हुए इसे हम अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो फ्लेम आप इसकी मीडियम ही रखिएगा, क्योंकि ये हाई फ्लेम पर बहुत जल्दी से जल जाती हैं, क्योंकि इसमें बेसन है तो बेसन बहुत जल्दी से जल जाता है। मीडियम फ्लेम पर बहुत आराम से आसानी से ये बनती हैं। तो इस तरह से इसे हल्का हल्का प्रेस भी कीजिए और सेक लीजिएगा। तो लीजिए एक रोटी हमारी बनकर तैयार भी होगी। देखिए कलर कितना बढ़िया आया है बेसन की वजह से और हल्दी की वजह से। तो डालते हैं दूसरी रोटी भी इसके ऊपर और फटाफट से बनाते जाएंगे और बेल भी लेते हैं साथ के साथ रोटी, क्योंकि टाइम ना वेस्ट करते हुए फटाफट से हम रोटी बनाएंगे मिस्सी रोटी। तो ये लीजिए दूसरी रोटी भी हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है। लंगर में भी हम मिस्सी रोटी का मतलब इस तरह से बना सकते हैं। जब हम गुरुद्वारे में लंगर के लिए लेके जाते हैं मिस्सी रोटी, तो आप इस तरह से बनाकर ले जा सकते हैं। ये देखिए ये भी तैयार हो गई है। तो फटाफट से मैंने देखिए सारी रोटियां बना ली हैं। सिर्फ 10 मिनट लगे हैं मुझे ये सारी रोटी बनाने में। और इसे मैंने दही के साथ सर्व किया है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए।
फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।